आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं facebook profile lock kaise kare, यानी कि फेसबुक के प्रोफाइल में लॉक कैसे लगाएं। दोस्तों अगर आप भी फेसबुक का इस्तेमाल करते हैं तो आपने देखा होगा काफ़ी सारी प्रोफाइल पे लॉक लगा रहता है, जिससे उनके बारे में कुछ भी आपको पता नहीं चलता है। अगर आप भी कुछ इस प्रकार से अपने फेसबुक प्रोफाइल को लॉक करना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इसी के बारे में बताने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल info tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों फेसबुक के प्रोफाइल में लॉक लगाना काफ़ी ज़्यादा आसान है, बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर यहाँ पे फेसबुक प्रोफाइल पर लॉक लगाने के लिए सबसे पहले तो आपको फेसबुक का जो ऑप्शन देखने को मिलता है, यानी कि फेसबुक पे आपको आ जाना है। अब यहाँ पे जैसे फेसबुक पे आ जाते हैं, यहाँ पे फेसबुक पे आने के बाद आपको अपने प्रोफाइल पे जाना है। इसके लिए सिंपली आपको ऊपर के साइड में थ्री लाइन पर क्लिक करना है और यहाँ पे आने के बाद आपको अपना नाम पर क्लिक करना है और यहाँ पे आप अपना फेसबुक के प्रोफाइल पे आ जाइएगा। अब यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले तो आपको अपना फ़ोटो पे जो है लॉक लगाना है, उसके बाद जो है आपको अपने प्रोफाइल पे लॉक लगाना है। यहाँ पे आपको फ़ोटो पर एक बार क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं turn on profile picture guard, इस पर जो है आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आने के बाद जो आपको नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, सिंपली आपको सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे सेव करने के बाद आपके फ़ोटो पे लॉक लग गया। अब जो आपको अपने प्रोफाइल पे लॉक लगाना है तो यहाँ पे नीचे के साइड में थ्री डॉट का जो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉक प्रोफाइल का, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं, यहाँ पे नीचे के साइड में आप देख सकते हैं एक ऑप्शन है लॉक your profile, इस पर जो है आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे फाइनली आप देख सकते हैं you locked your profile, यानी कि हमारा फेसबुक प्रोफाइल यहाँ पे लॉक हो चुका है। कुछ इस प्रकार से आप भी अपने फेसबुक के प्रोफाइल में लॉक लगा सकते हैं। लॉक लगाने के बाद आपको ओके वाला बटन पर क्लिक करना है और फाइनली आप देख सकते हैं हमारे फेसबुक प्रोफाइल के अंदर यहाँ पे लॉक लग गया। कुछ इस प्रकार से आप भी अपने फेसबुक प्रोफाइल को लॉक कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।